हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा 10 विज्ञान विषय के अध्याय 10 में हार्दिक स्वागत है। इस चैप्टर की 4 क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी है। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उनकी लिंक दे दूंगा, वहां जाकर आप उन चारों क्लासेस को आराम से देख सकते हैं, ताकि आपको आगे के टॉपिक समझने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए। तो आज हमारे अध्याय 10 का पार्ट 5 है, यानी भाग 5 है, जिसमें हम कांच के स्लैब से प्रकाश का अपवर्तन कैसे होता है इसको सिद्ध करना सीखेंगे और अपवर्तनांक क्या होता है इसको समझेंगे। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, हम बात कर रहे हैं कांच के स्लैब से प्रकाश का अपवर्तन कि इस प्रयोग की मदद से हम कैसे सिद्ध कर सकते हैं कि वास्तव में अपवर्तन की घटना सही होती है या नहीं होती है, इसको कैसे समझ सकते हैं, इसी बात को हम समझेंगे। तो कांच के स्लैब की सहायता से हम एक सरल प्रयोग के द्वारा अपवर्तन की घटना को सुगमता यानी आसानी से क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। कांच के स्लैब की मदद से हम एक सरल प्रयोग करके अपवर्तन की घटना को हम आसानी से समझ सकते हैं। अब इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए वो चीजें हम समझते हैं। ये प्रयोग आप अपने घर पर भी कर सकते हो। देखो इसके लिए आपको क्या चाहिए और कैसे करना है। सबसे पहले एक कागज पर एक आयताकार कांच का स्लैब रखिए। एक बड़ा सा गत्ता लीजिए या एक कागज का पेज लीजिए और उस पर एक आयताकार, कैसा आयताकार कांच का स्लैब, जैसा आपको चित्र में दिख रहा है, एक आयताकार कांच का टुकड़ा लेना है जो कैसा हो, पारदर्शी हो। कैसा हो, पारदर्शी, जिसके आर पार देखा जा सकता हो, ऐसा आपको एक टुकड़ा लेना है, ठीक है। एवं पेंसिल से इसकी रूपरेखा खींचिए और पेंसिल से इसके चारों तरफ की बाउंड्री बना लीजिए। आप क्या कीजिए, पेंसिल से इसके साथ चारों तरफ की आप क्या बना लीजिए, बाउंड्री बना लीजिए, ठीक है, पहला काम। अब जैसे आपने बाउंड्री बना ली ए बी सी और डी, है ना, इसकी रूपरेखा को आपने क्या नाम दे दिया, ए बी सी और डी नाम दे दिया। ए बिंदु यहां पर है, बी यहां पर, सी यहां पर और डी यहां पर, ठीक है। अब देखो, अब ये कांच है, ये कौन सा पूरा क्या है, कांच है। तो कांच के बाहर का जो माध्यम है वो कौन सा माध्यम है, हवा है। और इधर भी कांच के बाहर का जो माध्यम है वो कौन सा माध्यम है, हवा है। भाई बीच वाला माध्यम तो कांच है, कांच के ऊपर वाला भाग जो खुला हुआ भाग है वो भी हवा है, और कांच के नीचे वाला भाग वो खुला हुआ भाग वो भी कौन सा माध्यम है, वो भी हवा है। यहां तक आपको समझ में आया होगा। चलिए आगे बात करते हैं। इस रूपरेखा ए बी सी डी के पृष्ठ ए बी पर किसी बिंदु ओ पर अभिलंब ओ एन बनाइए। अब आपको क्या करना है, जो आपने ये ए बी सी डी बिंदु लिखे हैं, मैं इसको मिटा देता हूं।
अब ये जो आपकी सतह है ए बी सतह, कौन सी, ए और बी सतह, जो कांच और हवा के बीच की सतह है, यहां पर आपको कोई बिंदु ओ लेना है। हमने कोई बिंदु ओ ले लिया यहां पर, ये आपको दिख रहा है ओ बिंदु, यहां पर हमने कोई बिंदु क्या ले लिया, ओ ले लिया, और यहां पर एक अभिलंब बना दिया। अभिलंब का मतलब है एक 90 डिग्री के कोण की रचना कर दी। क्या कर दी, 90 डिग्री के कोण की एक रचना कर दी, या आपने एक सीधा स्केल लेके यहां पर लगा दिया। क्या कर दिया, एक स्केल लेके या एक पतली पट्टी लेके बिल्कुल सीधो सीध 90 डिग्री के कोण पर यहां पर लगा दिया। मतलब क्या बन गया, अभिलंब ओ एन बन गया। क्या बन गया, अभिलंब ओ एन बन गया इस बिंदु पर। ठीक है, एक रेखा पी क्यू इस तरह बनाए कि यह रेखा लंब ओ एन से कोई कोण ए क्या बनाए, आई बनाए। अब इस बिंदु ओ से गुजरती हुई कोई एक पी क्यू रेखा खींचिए। क्या करना है आपको, इस बिंदु ओ से किसी कोण पर गुजरती हुई एक रेखा पी क्यू खींचनी है आपको। ये रेखा लंब हमने ले लिया, ये बिंदु पी है, ये बिंदु क्यू है, और ये इस अभिलंब के साथ कितना कोण बना रहा है, आपका आई कोण बना रहा है। कितना कोण बना रहा है, आई कोण। आई कोण क्या है, आई कोण आपका आपतन कोण है। क्या है, आपतन कोण, जो कि आपतित किरण के द्वारा बनाया जाता है। ये हो गया आपका आपतन कोण। ठीक है, उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आया होगा। अब आपको रेखा पी क्यू पर दो आल्पिन लगानी है। कहां पर, पी और क्यू पर दो ऑल्पिन लगानी है। हमने लगा दी, समझ लीजिए एक बिंदु पी पर ऑल्पिन लगा दी और एक बिंदु क्यू पर ऑल्पिन लगा दी। मैं ऑल्पिन का निशान कुछ ऐसे कर लेता हूं, ये एक बिंदु पी पर लगा दी और एक बिंदु क्यू पर लगा दी, हमने एक ऑल्पिन लगा दी है। ठीक है, दोनों ही एक दिशा में लगा देते हैं इस साइड में, एक बिंदु पी और एक बिंदु क्यू पर हमने दो ऑल्पिन लगा दी। ठीक है, अब स्लैब के जो कांच का टुकड़ा है इसके पृष्ठ सी डी पर, कौन सा पृष्ठ, सी और डी, इस पृष्ठ पर इन दो आल्पिनों के संगत दो आल्पिन आर और एस इस प्रकार लगाए कि चारों आल्पिन एक सीध में दिखे। अब ये जो पृष्ठ सी डी है इस पर भी हमने क्या किया है, एक अभिलंब की रचना की है, उसका नाम हमने क्या दे दिया, ओ डैश दे दिया। क्या दे दिया, ओ डैश दे दिया। ठीक है, अब यहां से हमने एक जाती हुई क्या लिखी है, एक जाती हुई किरण लिखी है, रेखालंब लिया है, और इस जाते हुए रेखालंब पर हमने बिंदु आर ये वाला और बिंदु एस इस पर भी क्या लगाई है, दो आल्पिन लगाई है। लेकिन ध्यान रखना है ये आल्पिन इस तरह लगानी है कि चारों आल्पिन एक सीध में आनी दिखाई देनी चाहिए। जो चारों आल्पिन है पी क्यू आर और एस, ये चारों आल्पिन एक सीध में दिखाई देनी चाहिए। कुछ इस तरह आपको आल्पिन को लगाना है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्या करना है, अभी तक हमने क्या किया, एक कांच का स्लैब लिया है, उसका सीमांकन किया है, ए बी सी डी बिंदु का नाम दिया, फिर हमने बिंदु ओ और ओ डैश पर दो अलग अलग अभिलंबों की रचना की है, फिर हमने बिंदु ओ पर एक पी क्यू रेखा लंब खींचा है जो कौन सा कोण बना रहा है, आई कोण बना रहा है, आपतन कोण। फिर इसी तरह ओ डैश पर हमने एक ओ एम अभिलंब की रचना की है और यहां से एक किरण खींची है आर एस और यहां पर भी दो आल्पिन लगाई है। और हमने देखा है कि ये जो पी क्यू आर और एस इन चारों पर जो हमने आल्पिन लगाई है वो चारों एक दिशा में है, एक सीध में है। ठीक है, यहां तक हमने ये समझा। आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं। अब स्लैब के ए बी पृष्ठ के किसी अन्य बिंदु एफ पर अभिलंबवत ई एफ रेखा खींचे। हमने क्या किया है, इस ए बी के किसी और बिंदु यहां पर हमने क्या लिया है, एक और लंब खींचा है। ठीक है, जो पुनः स्लैब सी डी की तरफ ई एफ के संगत दो आल्पिन जी और एच लगाए और यही लंब हमने जब आगे बढ़ाया तो यहां पर जी और एच से होकर क्या कर रहा है, सी डी पृष्ठ के जी और एस से होकर गुजर रहा है। तो यहां पर हमने फिर से दो आल्पिन लगा दी, एक ई पे, यहां पर एफ पे, फिर जी पे और फिर एच पे, चार आल्पिन फिर से लगा दी और ये चारों आल्पिन एकदम सीध में है। ठीक है, अब स्लैब को हटा दीजिए। अब बीच में से जो आपका कांच का टुकड़ा था उस कांच के टुकड़ों को हटा देवे आप। ठीक है, यहां तक। अब क्या करना है, अब हम रेखा आर एस को, किसको, आर एस, ये वाली रेखा थी आर एस, ये वाली रेखा है ना, जहां पर हमने पहले आल्पिन लगा रखी थी। कहां कहां आल्पिन लगा रखी थी, बिंदु बी पर, बिंदु पी पर आल्पिन लगा रखी थी, क्यू पर, आर पर और एस पर, यहां पर हमने आल्पिन लगा रखी थी। अब आर एस को मिलाकर पीछे की ओर इतना बढ़ाइए कि सी डी पृष्ठ पर ओ डैश पर मिल जाए। यानी कि ये जो आर एस रेखा हमने खींची थी इसको पीछे की ओर इतना बढ़ाना है कि इस बिंदु ओ डैश पर जहां पर हमने अभिलंब ओ एम खींचा है वहां पर आके क्या हो जाए, ये मिल जाए। चलिए हमने कर लिया कि इस आर एस रेखाखंड को इतना बढ़ाया कि ये बिंदु ओ डैश पर क्या हो गई, मिल गई। अब बिंदु ओ और ओ डैश को मिलाइए, कौन कौन से को, ओ जो कि ए बी पृष्ठ पर आपतन बिंदु था जहां पर हमने अभिलंब की रचना की थी, और ओ डैश कहां पर है, इस सीडी भुजा पर जहां पर हमने अभिलंब ओ डैश एम खींचा है। इन दोनों को आपने क्या कर दिया, मिला दिया। ये वाली रेखा, ये वाली रेखा खींच के हमने इसको क्या कर दिया, दोनों को अच्छी तरह मिला दिया। ठीक है, इसी प्रकार एफ जी बिंदुओं को मिलाइए, किसको, एफ और जी को, और जी एच रेखा बनाइए। हमने बिंदु एफ और बिंदु जी को क्या कर दिया, मिला दिया, और फिर कौन सी रेखा बनाई, जी और एच रेखा बना दी। ठीक है, यहां तक भी हो गया।
अब बिंदु ओ डैश पर अभिलंब एम एम डैश बनाइए। इस बिंदु ओ डैश पर हमने अब क्या करनी है, एक अभिलंब की रचना की है। ये अभिलंब की रचना कर दी ओ एम डैश। कौन सा अभिलंब? ओ एम डैश अभिलंब की अब रचना कर दी। ठीक है, आपको पहले रचना यहाँ पर नहीं करनी थी, पहले केवल ये एक ही अभिलंब बनाना है ए बी भुजा पर, सी डी भुजा पर अब बाद में बनाना है। चलिए ये भी बना दिया। अब रेखा पी क्यू ओ, कौन सी रेखा? पी क्यू और ओ, ठीक है, इसको विस्तारित कीजिए। विस्तारित करने का मतलब है आगे बढ़ाना है, तो ये हमने डैश डैश करके इसको आगे बढ़ा दिया। कौन सी भुजा? पी क्यू और ओ को। ठीक है, रेखा चित्र से स्पष्ट है कि ए बी पृष्ठ से पार होकर पी क्यू अभिलंब की तरफ मुड़कर ओ ओ डैश दिशा में चली जाती है। कहां पर चली जाती है? ये जो इसकी सही दिशा थी, इस वास्तविक दिशा से ये अभिलंब की ओर थोड़ी मुड़ जाती है। क्यों? इसके पीछे का कारण क्या है? क्योंकि ये कौन से माध्यम से आ रही थी? ये हवा से आ रही थी। हवा कौन सा माध्यम है? विरल। और कांच कौन सा माध्यम है? कांच माध्यम है सघन। और हम सब जानते हैं कि जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो उसका वेग या जो उसकी चाल है वो क्या हो जाती है? वो हो जाती है कम। और जब चाल या वेग कम हो जाता है तो वो अभिलंब की ओर थोड़ी मुड़ जाती है। ठीक है, यहां तक समझ में आया होगा। तो इसका वास्तविक मार्ग तो ये डैश डैश वाला था, लेकिन इस मार्ग पर न जाने की बजाय ये यहां से थोड़ी अभिलंब की ओर क्या हो गई, मुड़ गई। और इसने अभिलंब ओ एन के साथ कौन सा कोण बनाया? आर अपवर्तित कोण बनाया। कौन सा कोण बनाया? आर बनाया आपका अपवर्तित कोण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब क्या हो रहा है, पुनः पृष्ठ सीडी से पार होने पर रेखा O A dash O O dash अभिलंब से दूर हो जाती है। अब वही बात यहां पर आ गई, ये किरण यहां पे आके टकरा गई, कहां पर? पृष्ठ सीडी पर, यहां ओ डैश पर। अब यहां पर ये कौन सा माध्यम से, कौन से माध्यम में जा रही है? ये सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है। तो जब प्रकाश की किरण सघन से विरल में जाएगी तो क्या होगा, उसका वेग बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? वेग बढ़ जाएगा। और वेग बढ़ रहा है इसका मतलब वो अभिलंब से दूर हटेगी। क्या होगी? अभिलंब से दूर हटेगी। तो वो दूर हट रही किरण कौन सी है? आर डैश वाली है। कौन सी है? आर डैश, ये दूर हटती हुई किरण है। आप देखेंगे कि रेखा पी क्यू जो कि उसका वास्तविक मार्ग था और आर एस, ये दोनों क्या है? ये दोनों एक दूसरे के समांतर है। देखो ये डैश डैश वाली लाइन और ये आर एस वाली लाइन, दोनों लाइन क्या है? दोनों लाइन एक दूसरे के समांतर है। कैसी है? समांतर है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि स्लैब के वायु कांच अंतरापृष्ठ, कौन सा? वायु और कांच का अंतरापृष्ठ यानी कि ए बी अंतरापृष्ठ, और कांच वायु अंतरापृष्ठ यानी कि कौन सा अंतरापृष्ठ? सी डी। देखो ए बी कौन सा था? हवा और कांच के बीच का अंतरापृष्ठ था। सी डी किसके बीच का है? कांच और हवा के बीच का अंतरापृष्ठ है। से प्रकाश किरणों के मुड़ने का प्रभाव बिल्कुल समान और एक दूसरे के कैसे हैं? विपरीत है। यानी यहां पर किरणों का मुड़ने का जो प्रभाव है वो तो समान है कि पहली स्थिति में वो अभिलंब की ओर झुक रही है, दूसरी स्थिति में अभिलंब की ओर अभिलंब से दूर हट रही है।
लेकिन वो दोनों क्या है, एक दूसरे के विपरीत है। मतलब यहाँ पर अंतर तो समान है लेकिन वो क्या है, एक दूसरे के विपरीत है। पहले वो अभिलंब की ओर झुक रही थी, अब अभिलंब से दूर हट रही है। ठीक है, जबकि जो ई एफ किरण है, कौन सी किरण, ई एफ, ये वाली ई एफ, जो कि ए बी पृष्ठ पर अभिलंबवत आपतित हो रही है। कौन से पृष्ठ पर, ए बी लंब पर, बिल, ए बी भुजा पर बिल्कुल अभिलंबवत यानी 90 डिग्री के कोण पर आपतित हो रही है। वो बिना किसी परिवर्तन के सीधे ही स्लैब से क्या कर जाती है, गमन कर जाती है। क्यों? क्योंकि यह किसी भी कोण पर आपतित नहीं हो रही है, ये बिल्कुल 90 डिग्री के कोण पर आपतित हो रही थी और उसी कोण से दूसरे पृष्ठ से होकर वापस क्या हो जाती है, गमन कर जाती है। इसका मतलब क्या है कि प्रकाश का अगर अपवर्तन हो रहा है तो उसके लिए जरूरी है कि प्रकाश किसी एक कोण से उस पृष्ठ पर अपवर्तित होना चाहिए। अगर प्रकाश बिल्कुल अभिलंबवत आपतित हो रहा है तो ऐसी स्थिति में कोई अपवर्तन नहीं होगा और उस प्रकाश की जो किरण है उसके मार्ग में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो अपवर्तन के लिए जरूरी है कि जो आपतित किरण है वो आपतन बिंदु पर यानी उस, अ, पारदर्शी माध्यम पर किसी कोण से क्या होनी चाहिए, आपतित होनी चाहिए। अगर किसी कोण से प्रकाश की किरण आ रही है तभी उसका अपवर्तन होगा, अन्यथा अगर वो बिल्कुल 90 डिग्री के कोण पर आ रही है तो ऐसी स्थिति में अपवर्तन संभव नहीं होगा। ठीक है, ये बात आपको समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं। तो हमने क्या देखा कि जो अभी हमने प्रयोग किया था वो प्रयोग ये दर्शाता है कि जो प्रकाश का अपवर्तन है वो प्रकाश का अपवर्तन कुछ निश्चित नियमों के आधार पर ही होता है। ठीक है, और अपवर्तन के नियम क्या है आप सब जानते ही होंगे। अपवर्तन का पहला नियम है कि आपतित किरण यानी प्रकाश स्रोत से आने वाली किरण, अपवर्तित किरण यानी अपवर्तन के बाद लौटने वाली किरण, और दोनों माध्यमों को पृथक करने वाला जो पृष्ठ है उस पृष्ठ के आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, ये तीनों ही एक ही तल में क्या होते हैं, मौजूद होते हैं। ये पहला नियम है अपवर्तन का। ठीक है, दूसरा नियम क्या है, प्रकाश के किसी, प्रकाश के किसी निश्चित रंग और विभिन्न या निश्चित माध्यमों के युग्म के लिए प्रकाश के किसी निश्चित रंग तथा निश्चित माध्यमों के युग्म के लिए जो आपतन कोण की ज्या है साइन ई तथा जो अपवर्तन कोण की ज्या है साइन ई, उनका जो अनुपात है वो क्या होता है, स्थिर होता है। यानी आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की जो ज्या है उनका अनुपात क्या होता है, स्थिर होता है। और इस नियम को हम क्या कहते हैं, इस नियम को हम स्नेल का अपवर्तन का नियम भी कहते हैं। वो क्या कहता है, साइन आई यानी आपतन कोण की ज्या अपॉन अपवर्तन कोण की ज्या, इन दोनों का जो अनुपात है वो क्या होता है, एक कांस्टेंट होता है, नियत होता है। ठीक है, ये दोनों अपवर्तन के नियम थे। इस स्थिरांक के मान को, इस कांस्टेंट के मान को।
दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। इस स्थिरांक के मान को दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। यानी स्थिरांक का जो मान है, इस मान को दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष क्या कहते हैं, अपवर्तनांक यानी रेफ्रैक्टिव, refractive index कहते हैं कि दूसरा माध्यम पहले माध्यम की तुलना में कितना अपवर्तन कर पाता है, इसी को कहते हैं अपवर्तनांक। अब हम आगे बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं अपवर्तनांक की, कि अपवर्तनांक क्या होता है, इसको कैसे ज्ञात किया जाता है और कितने प्रकार का होता है। तो बात कर रहे हैं हम अपवर्तनांक की। तो जो अपवर्तनांक है वो माध्यम की प्रकृति के माध्यम कैसा है, उस माध्यम का घनत्व कैसा है और प्रकाश का रंग कैसा है, यानी प्रकाश के रंग की तरंग दैर्ध्य कितनी है, इस पर निर्भर करता है अपवर्तनांक का मान। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, परीक्षा में इससे प्रश्न पूछा जाता है कि किसी भी प्रकाश की किरण का या रंग का जो अपवर्तनांक है वो किन चीजों पर निर्भर करता है। तो पहला तो वो प्रकाश की किरण किस माध्यम से होकर गुजर रही है, उस माध्यम की प्रकृति क्या है, उसका घनत्व क्या है और प्रकाश के रंग का तरंग दैर्ध्य क्या है, उस पर निर्भर करता है उसका अपवर्तनांक। जैसे बैंगनी रंग, बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए जो अपवर्तनांक है वो क्या होता है, सबसे ज्यादा होता है। और लाल रंग के लिए प्रकाश का जो अपवर्तनांक है वो क्या होता है, सबसे कम होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए जो अपवर्तनांक की वैल्यू है वो सबसे अधिक होती है और लाल रंग के लिए इसका मान सबसे कम होता है। अब अपवर्तनांक का मतलब क्या है, तो किसी दिए हुए माध्यमों के, किसी दिए हुए माध्यमों के युग्म के लिए, मतलब एक से अधिक माध्यम है, जैसे माध्यम एक और माध्यम दो, माध्यम एक वायु है और माध्यम दो कांच है, तो माध्यमों के युग्म के लिए यानी जोड़े के लिए होने वाले दिशा परिवर्तन के विस्तार को, यानी जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी दिशा में जो परिवर्तन होता है उस दिशा में परिवर्तन के विस्तार को ही हम अपवर्तनांक के रूप में क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर प्रकाश की किरण की जो दिशा है, उसका जो मार्ग है, उसमें कितना परिवर्तन हो रहा है, कितना विचलन या विस्तार हो रहा है, उसी बात को हम अपवर्तनांक के माध्यम से क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बात कर रहे हैं निरपेक्ष अपवर्तनांक। अपवर्तनांक दो प्रकार का होता है, एक सापेक्ष और एक निरपेक्ष। अब निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या कहता है कि यदि प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में क्या कर रही है, प्रवेश कर रही है, और ऐसी स्थिति में आपका जो माध्यम एक है वो क्या है, वो निर्वात या फिर वायु है। यदि माध्यम एक निर्वात या वायु है तब माध्यम दो का अपवर्तनांक निर्वात के सापेक्ष माना जाता है। यानी ये स्थिति जो आपके सामने चित्र में दी गई है, ये कोई आपतित किरण है।
आपतित किरण है और ये आपतित किरण माध्यम एक से माध्यम दो में क्या कर रही है, प्रवेश कर रही है। तो जो माध्यम एक है वो क्या है, वायु या निर्वात। यदि माध्यम एक वायु या निर्वात है और ऐसी स्थिति से वो किसी दूसरे माध्यम में क्या कर रही है, प्रवेश कर रही है, तो ऐसी स्थिति में माध्यम दो का जो अपवर्तनांक है वो किसके सापेक्ष माना जाएगा, निर्वात के सापेक्ष। और इस प्रकार के अपवर्तनांक को क्या कहेंगे, निरपेक्ष अपवर्तनांक कहेंगे। क्या कहेंगे, ऐसे अपवर्तनांक को इस माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक कहेंगे। यह केवल N2 से प्रदर्शित किया जाता है। N2 का मतलब क्या है कि ये केवल एक ही माध्यम के सापेक्ष दर्शाया जा रहा है, क्योंकि पहला माध्यम तो निर्वात या वायु है। ठीक है, यदि वायु में प्रकाश की चाल क्या है, C है, और माध्यम में प्रकाश की चाल क्या है, V है, तो माध्यम का जो अपवर्तनांक है उसका सूत्र क्या होगा, वायु में प्रकाश की चाल बटे में माध्यम में प्रकाश की चाल। ये किसका सूत्र है, आपके अपवर्तनांक का सूत्र है। जब एक माध्यम क्या हो, जब पहला माध्यम निर्वात या वायु हो, तो ऐसी स्थिति में अगर हमें अपवर्तनांक का मान ज्ञात करना है तो उसका सूत्र है वायु में प्रकाश की चाल बटे में माध्यम में प्रकाश की चाल, यानी कि एन एम। ठीक है, किसी माध्यम में अपवर्तनांक बराबर C अपॉन we, C प्रकाश वायु में प्रकाश की चाल और वी है किसी माध्यम में प्रकाश की चाल। माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक केवल अपवर्तनांक कहलाता है, यानी जो माध्यम का निरपेक्ष अपवर्तनांक है उसी को हम साधारण भाषा में अपवर्तनांक कह देते हैं। माध्यम का जो निरपेक्ष अपवर्तनांक है उसी को हम साधारण भाषा में क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये बात आपको समझ में आई होगी। निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या है कि जब प्रकाश की किरण निर्वात या वायु से किसी दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो माध्यम दो का माध्यम एक के सापेक्ष जो अपवर्तनांक है उसी को कहते हैं निरपेक्ष अपवर्तनांक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बात कर रहे हैं हम, वो है आपका कि यदि माध्यम एक वायु या कोई दूसरा माध्यम हो तो ऐसी स्थिति में हम कैसे ज्ञात करेंगे। तो देखो, इसी प्रकार किसी माध्यम के हवा के सापेक्ष अपवर्तनांक को प्रकाश के हवा में वेग और प्रकाश के उस माध्यम में वेग के अनुपात से भी दर्शाया जाता है। यानी जो किसी माध्यम में अगर हवा के सापेक्ष हमें अपवर्तनांक ज्ञात करना है तो भी हम कैसे ज्ञात करेंगे, प्रकाश के हवा में वेग एवं प्रकाश का उस माध्यम में वेग, इसी के अनुपात से हम किसी माध्यम का हवा के सापेक्ष अपवर्तनांक भी क्या करेंगे, ज्ञात करेंगे। जैसे यहां पर।
म्यू टू वन, इसका मतलब अपवर्तनांक है, सापेक्ष अपवर्तनांक माध्यम दो का एक के सापेक्ष। देखो टू वन का मतलब क्या है कि हमें माध्यम दो का अपवर्तनांक निकालना है माध्यम एक के सापेक्ष। आया समझ में? माध्यम दो का अपवर्तनांक निकालना है माध्यम एक के सापेक्ष। तो माध्यम एक कौन सा है, वो ऊपर आएगा और माध्यम दो कहाँ आएगा, नीचे आएगा। तो माध्यम एक क्या है, वायु, और माध्यम दो क्या है, कांच। तो प्रकाश का हवा में वेग यानी we one वेग और प्रकाश का माध्यम दो में वेग यानी we to वेग। आया समझ में? जब भी हमें एक माध्यम का दूसरे माध्यम के सापेक्ष अपवर्तनांक ज्ञात करना हो तो उसको जिस माध्यम के सापेक्ष ज्ञात करना है वो बाद में आएगा, और जिस माध्यम सॉरी जैसे माध्यम दो के सापेक्ष ज्ञात करना था तो जो मा-, जिस माध्यम के सापेक्ष ज्ञात करना है उसका मान यहाँ पर पहले आएगा और जिसके सापेक्ष ज्ञात करना है वो यहाँ पर बाद में आएगा। जैसे यहाँ पर हमें माध्यम दो के सापेक्ष माध्यम एक का अपवर्तनांक ज्ञात करना है तो प्रकाश का हवा में वेग यानी माध्यम एक में प्रकाश का वेग बटे में प्रकाश का माध्यम दो में वेग यानी V one upon V two. ठीक है, यहां पर लिखा हुआ है डब्ल्यू ए। डब्ल्यू ए का मतलब क्या है, डब्ल्यू का मतलब यहां पर वाटर से है और ए का मतलब किससे है, एयर से है। यानी कि आपको पानी के सापेक्ष, ठीक है, किसी माध्यम में जो, अ, प्रकाश की किरण है वो वायु से कहां जा रही है, पानी में। तो मैं ऐसी स्थिति में माध्यम दो के सापेक्ष एक का क्या ज्ञात करना है, अपवर्तनांक ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे, प्रकाश का हवा में वेग बटे में प्रकाश का पानी में वेग। तो ये हो जाएगा वी ए, यानी वी ए का मतलब प्रकाश का हवा में वेग और प्रकाश का पानी में वेग। इस तरह हम किसी एक माध्यम का दूसरे माध्यम के सापेक्ष क्या करते हैं, अपवर्तनांक ज्ञात करते हैं। ठीक है, तो सिंपल सी बात, आपको ये रामायण कुछ याद नहीं करनी। आपको जब भी किसी माध्यम का दूसरे माध्यम के सापेक्ष वेग ज्ञात करना है तो ऊपर आएगा प्रकाश का हवा में वेग और उसके बटा में आएगा प्रकाश का उस माध्यम में वेग। ठीक है, ये आपको इतना सा याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, हीरे का अपवर्तनांक सबसे क्या है, अधिक है। हीरे का अपवर्तनांक लगभग 242 है। इसका मतलब है कि जो प्रकाश की चाल है वो एक बटा दो सौ बयालीस गुना कम है हीरे में निर्वात की अपेक्षा। इसका मतलब क्या है कि जो प्रकाश की चाल है, देखो हीरे का अपवर्तनांक कितना है, हीरे का अपवर्तनांक है वो है 242। कितना है, 242। इसका मतलब क्या है कि जो प्रकाश की चाल है वो एक बटा दो सौ बयालीस गुना कम है, किसमें, हीरे में। किसकी सापेक्ष, निर्वात की सापेक्ष। ठीक है, क्योंकि निर्वात में तो उसका वेग कितना है, एक है, लेकिन हीरे में उसका वेग कितना है, 242 भाग में है। इसका मतलब कि प्रकाश का जो हीरे में वेग है वो निर्वात की अपेक्षा कितना कम है, 242 गुना कम है। ठीक है, आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये कुछ पदार्थों के अपवर्तनांक के मान दिए गए हैं। इसमें से कुछ जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है वो आपको याद करने हैं। जैसे निर्वात में कितना है, निर्वात में एक है, ये आपको याद रखना है। फिर वायु में कितना है, 1.003 है, ये भी आपको याद रखना है। फिर पानी में कितना है, 1.33, ये तीन आपको अच्छे से याद रखने हैं। फिर कांच में कितना है, 1.50, ये कांच में है। इसके बाद ग्लिसरीन में 1.47, तारपीन में 1.47, कार्बन डाइसल्फाइड में 1.64 और हीरा, हीरा में कितना है, 2.42 है। कितना है, 2.42 है। वहां पर कितना बताया था, 242। इसका मतलब वो कुछ अलग इकाई में था, ठीक है। उसको हो सकता है ये अगर मीटर में है तो उसको सेंटीमीटर में बदला हो, तो हीरे में कितना है अपवर्तनांक, 2.42 है। ये आपको याद रखने हैं। इसके अलावा बहुत सारे दिए हुए हैं, वायु, वायु में 1.003, बर्फ में 1.31, जल में 1.33, एल्कोहल में 1.36, केरोसिन में 1.44, क्वार्टर्स में 1.46, तारपीन के तेल में 1.47, बेंजीन में 1.50, क्राउन कांच में 1.50, कनाडा बाल्सम में 1.53, खनिज नमक में 1.54, कार्बन डाइसल्फाइड में 1.63, सघन फ्लिट कांच में 1.65, रूबी या माणिक्य में 1.71, नीलम में 1.77 और हीरा में 1.2.42। सबसे मैक्सिमम हीरा में है, ये आपको याद रखना है। सबसे कम किसमें है, निर्वात में है। ये दो चीजें तो आपको याद रखनी है। इसके अलावा आप चाहे तो वायु और पानी में भी याद रख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रकाशिक सघन माध्यम क्या होता है और प्रकाशिक विरल माध्यम क्या होता है, इसको समझते हैं। तो देखें, दो माध्यमों की जब हम तुलना करते हैं तो तुलना करते समय जो अधिक अपवर्तनांक वाला माध्यम है वो दूसरे की सापेक्ष क्या कहलाता है, अधिक प्रकाशिक सघन कहलाता है। जब हम दो माध्यमों की तुलना करते हैं तो एक माध्यम का अपवर्तनांक ज्यादा होगा और एक का क्या होगा, कम होगा। जैसे यहां पर वायु है तो वायु का अपवर्तनांक कम है और कांच का अपवर्तनांक क्या है, कांच का अपवर्तनांक अधिक है, ज्यादा है। तो फिर जो अधिक अपवर्तनांक वाला माध्यम है यानी कांच है, ये पहले माध्यम की तुलना में यानी वायु की अपेक्षा क्या कहलाएगा, अधिक प्रकाशिक सघन कहलाएगा, ठीक है। उदाहरण के लिए जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी चाल क्या हो जाती है, धीमी हो जाती है। यानी जब प्रकाश की किरण अधिक प्रकाशिक सघन माध्यम में प्रवेश करेगी तो उसकी चाल क्या हो जाती है, धीमी हो जाती है और वो अभिलंब की ओर क्या हो जाती है, झुक जाती है। इसका मतलब जब प्रकाश की किरण अधिक प्रकाशिक सघन माध्यम में प्रवेश करेगी तो उसका वेग कम हो जाएगा और वो अभिलंब की ओर झुक जाएगी, ठीक है। फिर है प्रकाशिक विरल माध्यम।
वही बात जब हम दो माध्यमों की तुलना करते हैं तो उस समय जो कम अपवर्तनांक वाला माध्यम है यानी वायु, ये कम अपवर्तनांक वाला माध्यम है, तो ये जो माध्यम है ये कहलाएगा प्रकाशिक विरल माध्यम। कैसा कहलाएगा? प्रकाशिक विरल माध्यम। और जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी चाल क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। और ऐसी स्थिति में वो प्रकाशिक किरण अभिलंब से क्या होती है? दूर हट जाती है। तो ये हो गया आपका प्रकाशिक सघन और प्रकाशिक विरल माध्यम। उम्मीद करता हूं ये बात आपको समझ में आई होगी। तो इस प्रकार हमने आज की क्लास में कांच के स्लैब से प्रकाश का अपवर्तन कैसे होता है इसको प्रयोग के द्वारा समझा और उसके बाद हमने बहुत अच्छे से अपवर्तनांक को भी समझा। उम्मीद करता हूं ये दोनों टॉपिक आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।